कौन सी film के sequal का रीमेक करने के लिए आखिर फिर से मजबूर हुए Karan Johar? क्या वजह है कि Karan Johar की अपकमिंग film की रिलीज में देरी होती जा रही है? तो दोस्तों, आपके इन्हीं सब सवालों का जवाब देने के लिए मैं जैनी शाहनवाज एक बार फिर हाजिर हूँ। सो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है BOLLYGRAD Studioz की इस वीडियो में, जहां आज हम बात करने वाले हैं अपकमिंग film dostana 2 के बारे में। 2008 में रिलीज हुई थी film दोस्ताना। ये film एक romantic comedy film थी। इस film में तीन दोस्तों की जिंदगी दिखाई गई है। इस film को दर्शकों ने ही नहीं बल्कि क्रिटिक्स ने भी बहुत ज़्यादा प्यार दिया था। क्रिटिक्स के मुताबिक इस film का कॉन्सेप्ट काफ़ी ज़्यादा अलग था। अब वहीं पूरे 12 साल बाद film का sequal हम सभी के लिए रिलीज होने वाला है। आप सभी को बता दूं कि dostana 2 की शूटिंग काफ़ी दिनों से चल रही थी और लगभग कंप्लीट भी हो चुकी थी, लेकिन हाल ही में खबर आई है कि Karan Johar अब वापस से film के लीड किरदार के लिए रिकास्टिंग कर रहे हैं। जी हाँ, मैं आप सभी को बता दूं कि पहले film में लीड रोल में हमें kartik aryaan नजर आने वाले थे, लेकिन कुछ वजह की वजह से kartik aryaan ने इस film को छोड़ दिया। अब वापस से Karan Johar film के लिए एक नए एक्टर की तलाश में हैं। तो दोस्तों, बात करी जाए film dostana 2 के रिलीज की, तो पहले तो ये film साल 2020 में रिलीज होने वाली थी। इस वजह से film का शूट अमृतसर में साल 2019 मार्च में शुरू हो गया था, लेकिन जैसा कि हम सभी जानते हैं कोविड की वजह से सभी शूट्स रुक गए। उसके कुछ समय के बाद डिसाइड हुआ कि film का शूट वापस से रिज्यूम किया जाएगा। film का शूट रिज्यूम भी हुआ, लेकिन वापस से लॉकडाउन लग गया। अब इस वजह से film का शूट फिलहाल रुका हुआ है। आप सभी को बता दूं कि kartik aryaan को film में रिप्लेस करते हुए नजर आ रहे हैं Laksh Lalwani, जो कि बॉलीवुड में आने वाला एक new face होने वाले हैं। आप सभी को बता दूं कि film को डायरेक्ट किया है Collin D'Cunha ने, जो पहले भाग मिल्खा भाग और पीके जैसी फिल्मों में काम कर चुके हैं। कोलिन के लिए ये पहली बिग बजट film है जिसको वो डायरेक्ट करने वाले हैं, तो इस वजह से कोलिन खुद भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और खुश हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दोस्ताना ने बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल किया था, अब यही सबसे बड़ी वजह है कि दर्शकों की उम्मीदें आने वाली film dostana 2 से बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। तो दोस्तों, अब देखना ये होगा कि क्या dostana 2 वही लेवल का कमाल कर पाती है या नहीं, क्या ये film उतनी ही सक्सेसफुल हो पाती है या नहीं। आप सभी को क्या लगता है हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदा।